प्रेंट्स कैसे हैं आप सब मैं उमीद करते हैं आप सब आज मैं आप सब को लजीजा खीर मिक्स का बहुत ही असान तरीका बताऊंगी ये खीर 5-10 मिंट तक बन जाती है इसके लिए हमें जादा इंग्रेंट्स की जरूत नहीं पड़ती क्योंके आज इंडिपेंडस डे है तो मैंने सोचा क्यों ना आज खीर की अपर छोटा सा फ्लैक बना लिया जाए और अपने वीवर्स के साथ इस रेसिपी को शेर किया जाए खीर बनाने के लिए मैंने यहां टू लिटर मिल्क का इस्तमाल किया है और यहां पर मैंने बदाम लिया है तो चली फ्रेंद्स अब हम अपने रसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं चुले का फ्लैम मैंने यहां पर ऑन कार लिया है बड़तर अम्आ गड़म हो चुका अब मैंसक अंदर यह मिल्क एड़ दूद्ध हमारा पहले से बॉयल था लजीजा खेर मिक्स के दोनों पैक मैं इसके दर एड़ करतूंगी बिस्मिल्ला रख्मानु वाहिम देखिये फ्रेंड्स इसके दर सब कुछ पहले सी मजूद है अब मैं इसको दस्मिन के लिए अच्छी तरह से पकालूंगी याद रहे मैं इसके नचमच लाती रहूंगी ताकि यह नीचे से लगना जाए प्रेंड्स यह देखें खीर हमारी आस्ता आस्ता गारी हो रही है अब यह मुकमल तोर पर पकी नहीं अभी हम इसको अच्छी तरह से और पकाएंगे और इसमें चमच लाते रहेंगे फ्रेंड्स यह देखिए खीर हमारी आप अच्छी तरह के से पक चुकी है यह कितनी ठीक हो चुकी है और अब मैं इसको एक बॉल में शिफ्ट कर लूँगी बिसमिल्ला रुख्मान वाहिम अब मैं शिफ्ट को पदामों के साथ डेकुरेट कर लूँगी जुकी आज इंडिपेंडेस डे है इस खीर के अंदर एक में छोटा सा फ्लैक बनातूंगी फ्लैक बनाने के लिए मैं ग्रीन फूट कलर का इस्तमाद करूंगी मैं एक तूद्पिक की मदद से फ्लैक की पहले बॉंडरी तेयार कर लूँगी प्लैक बनातूंगी प्लैक के वाइट पार्ट को मैं पदामों से डेकुरेट करूंगी प्लैक बनातूंगी प्लैक बनात्यक दोटिक की फ्लैक की तूद्पिक अपनात्यक बनात्यक्ट गाट को एक फून की मतलब से रिन कर लूँगी ही पूपSc पूर्ट के से रिनका क्यां उट है जया झालेक इचाने के लूज से रिनकाटेश ने आनी ने ही posture अब मैं बदाम की मदद से चांद और सितारा पना लूँगी अब में बदारा पता है। व्यूवर्स यहाँ पर हमारी खेव रेड़ी हो चुकी है। अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें लाइक कर दें, शेयर करें, कुमेंट करें और बेल आइकन को याज से प्रेस कर दें ऐसा करने से में हर आने वरी तमाम वीडियो आप तक पहुंच जाएंगी अलात अला हमारे मुलकों हमेशा काइमों दायम रखे पाकिस्तान जिन्दाबाद